आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे जो कि बेस्ड है स्टीफन्स लॉ पे। क्वेश्चन में क्या बोला है, if the rate of loss of energy by unit area of iron ball are E one, E two and E three when it cool from 75 to 70 degree Celsius, 70 to 65 degree Celsius and 65 to 60 degree Celsius respectively. तो देखो, इसको देख के तो ऐसा लगता है क्योंकि सब सारे, सारे ही केसों में क्या हुआ है, टेम्परेचर सेम ही फॉल हुआ है, कितना, 5 डिग्री सेल्सियस। तो होना क्या चाहिए, एनर्जी भी सेम रेडिएट होनी चाहिए, है ना, या एनर्जी का लॉस जो है वो सेम होना चाहिए, पर ऐसा नहीं होता। देखो, हमें पता है जो पी लॉस होता है वो क्या होता है, power loss is equal to हम ये लिख सकते हैं D Q by D T. D Q क्या है यहाँ, एनर्जी, ठीक है, हीट एनर्जी, और यहाँ नेगेटिव आता है। नेगेटिव क्यों आता है, क्योंकि टाइम के साथ ये डिक्रीज कर रही है, ठीक है, पावर लॉस हो रहा है, मतलब क्यू क्या हो रहा है, एक तरह से उस बॉल का डिक्रीज हो रहा है। तो ये किसके इक्वल होता है, ई सिग्मा ए टी बी की पावर 4 माइनस टी एस की पावर 4। यहाँ एक एक टर्म की मीनिंग समझते हैं। देखो, ई क्या है यहाँ, एमिसिविटी ऑफ सब्सटेंस, तो इस केस में आयरन बॉल है तो मान लेते हैं ये क्या है, कांस्टेंट है। सिग्मा क्या होता है, सिग्मा होता है स्टीफन कांस्टेंट, ठीक है, तो ये भी एक कांस्टेंट ही है, ये तो टाइम के साथ वेरी नहीं करेगा। एरिया क्या है, एरिया ऑफ बॉल भी कांस्टेंट है, ठीक है, क्योंकि एक ही बॉल, ये एक ही बॉल के केस में ये सारे टेम्परेचर फॉलो हो रहे हैं। बचता क्या है यहाँ, टी बी की पावर 4 माइनस टी एस की पावर 4। यहाँ भी देख के ऐसा लगता है क्योंकि ये डिफरेंस ही तो है आखिर में, है ना, कि इस बॉडी का टेम्परेचर की पावर 4 माइनस इस बॉडी, ये क्या है, टेम्परेचर ऑफ सराउंडिंग है, ये है टेम्परेचर ऑफ बॉडी। तो देख के तो यही लगता है कि ये दोनों सेम आएँगे हर केस में, पर एक्चुअल में नहीं होगा। इसे देख भी सकते हैं इक्वेशन सॉल्व करके। तो देखो, अगर हम इक्वेशन सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा ई सिग्मा, और ए को क्या करते हैं, यहाँ नीचे ले आते हैं, P loss divided by A, क्योंकि फाइनल में हमसे क्या पूछा है, rate of loss of energy per unit area. तो पावर क्या होता है, एक तरह से रेट ऑफ एनर्जी, और उसको एरिया से हमने डिवाइड कर दिया। तो यहाँ क्या आ जाएगा, E sigma into temperature of body की पावर। देखो इसको कैसे लिखते हैं, हम ऐसे लिख लेते हैं, इसका स्क्वायर और फिर इसका भी square minus of temperature of surrounding का स्क्वायर और फिर इसका भी स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है, और ब्रैकेट यहाँ क्लोज कर देते हैं। इससे होगा क्या, ये A square minus B square की फॉर्म में बन जाएगा। तो इसे फर्दर एक्सपेंड अगर हम करेंगे तो यहाँ आ जाएगा ई सिग्मा और ये हो जाएगा T B square minus T S square into T B square plus T S square. यहाँ तक चीज़ें समझ आई, पर अभी भी हमें एक्चुअल डिफरेंस वाली चीज़ नहीं मिली कि 70 माइनस सिक्सटी फाइव है ना, यहाँ स्क्वायर है। तो इसे फर्दर क्या करते हैं, एक्सपेंड कर लेते हैं। तो यहाँ E sigma is equal to, यहाँ फिर से क्या करते हैं, A minus B is equal into A plus B is equal to A square. देखो A minus B into A plus B is equal to A square minus B square होता है, ये सभी को पता होगा, है ना। तो यहाँ फिर से वो प्रॉपर्टी लगा देते हैं, तो ये हो जाएगा हमारे पास T B minus T S और यहाँ पे क्या हो जाएगा T B plus T S, ठीक है, और इसको एज इट इज़ लिख देते हैं। तो ये हो जाएगा टी बी का स्क्वायर प्लस टी एस का स्क्वायर, ठीक है। और एल एच एस में हमारा क्या है, power loss per unit area, ठीक है। तो देखो ये चीज़ सब में कांस्टेंट है, T B minus T S, ठीक है, seventy five minus seventy, seventy minus sixty five और 65 माइनस 60। लेकिन क्या ये चीज़ कांस्टेंट है? नहीं। पहले केस में टेम्परेचर ऑफ बॉडी कितना है, 75 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, तो जो भी केल्विन में हम पुट करेंगे वो यहाँ पुट करेंगे। लेकिन अगले केस में क्या हो रहा है, ये 75 डिग्री सेल्सियस हो रहा है टेम्परेचर ऑफ बॉडी। तो हम कह सकते हैं टेम्परेचर ऑफ बॉडी क्या कर जा रहा है, डिक्रीज, यानी यहाँ भी डिक्रीज कर जाएगा। अगले केस में क्या हो रहा है, और डिक्रीज कर जा रहा है टेम्परेचर ऑफ बॉडी, है ना। तो हम कह सकते हैं कि जो power loss per unit area है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टीबी के। डायरेक्टली नहीं, पर क्योंकि ये न्यूमरेटर में है तो अगर टेम्परेचर ऑफ बॉडी डिक्रीज करेगा तो ये वाली क्वांटिटी भी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी, ठीक है। तो क्योंकि हमारा temperature of body in first case सबसे ज़्यादा है comparative to temperature of body two और temperature of body three, body three मतलब बॉडी इन थर्ड केस, ठीक है, जिस जब उसका टेम्परेचर 65 से 60 डिग्री फॉल कर रहा है तो वो सबसे कम है। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं क्योंकि power loss per unit area एक तरह से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, है ना, अगर ये चीज़ डिक्रीज करेगी तो ये भी डिक्रीज करेगी। तो हमारा क्या हो जाएगा कि ई वन होगा, मतलब ई वन यहाँ क्या दे रखा है, ये दे रखा है power loss per unit area, इसको ई बोला हुआ है। तो E in first case is greater than E in second case is greater than E three.
मतलब थर्ड केस, ठीक है, जब टेम्परेचर 65 से 60 डिग्री फॉल करेगा तो heat loss per unit area सबसे कम होगी। जब 75 टू 70 टू 65 करेगा तो क्या होगी, थोड़ी उससे ज़्यादा होगी, और सबसे ज़्यादा किसमें होगी हीट लॉस, जब 75 टू 70 डिग्री सेल्सियस ये बॉडी हीट रिलीज करेगी, ठीक है, मतलब लॉस करेगी। तो हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, option 2 is correct. Thank you guys for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।